ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है। नवनक हैं हमारे साथ महाराष्ट्र से फोन लाइन पर। नवनक जी, स्वागत है आपका INDIA NEWS में, बताएं।
हाँ नमस्कार सर।
जी नमस्कार नवनक जी, बताएं।
हाँ पोटैटो का रखना चाहिए। हाँ नमस्कार। पोटैटो का रखना, पोटैटो हमारे
पोटैट पोटैटो, जी हाँ नवनक जी, कोई सौदा किया हुआ है आपने आलू में?
आलू बहुत है हमारे पास, रखना चाहिए या निकलना चाहिए?
किसान हैं आप, आपके पास आलू फिजिकल में रखा है। रूपा, क्या लगता है पोटैटो यहाँ पर हमने, अ, काफी बीरिश ट्रेंड भी देखा, उसके बाद हमने बाजारों में एक स्ट्रेंथ भी आते हुए देखी। इस समय पर अगर हम, अ, वायदा कारोबारों की बात करें तो यहाँ पर मार्च का जो वायदा है 580 रुपए के आसपास देखने को मिल रहा है। क्या लगता है यहाँ पर स्ट्रेंथ आएगी? क्योंकि आलू इस बार बम्पर प्रोडक्शन देखने को मिला, आगरा के जो वेयर हाउसेज हैं पटे पड़े हैं, लेकिन इस बार एक्सपोर्ट ठीक ठाक हो रहा है। साथ में आलू का हमने यहाँ पर मांग निकलते हुए देखी है आलू की, जिसकी वजह से यहाँ पर हमने 300 रुपए से इसको बढ़त लेते हुए देखा, 300 रुपए से इसने जो बढ़त ली और यहाँ पर लगभग लगभग 100% का इजाफा आ चुका है। अभी क्या लगता है?
देखिए, मुझे लगता है यहाँ से 20 से 25 रुपए का इजाफा जो है अभी आलू में और देखने को मिल सकता है।
जी
600 रुपए तक का लेवल जो है एक बार अगर हम मार्च वायदा की बात करें तो वो देखने को मिल सकता है। तो अभी इनको थोड़ा सा होल्ड करना चाहिए और जैसे ही मार्केट में ऊपर की, अ, डिप, ऊपर का आता है मूवमेंट तो उस लेवल पर इनको अपना माल जो है धीरे धीरे करके निकालना चाहिए, क्योंकि मुझे लॉन्ग टर्म में आलू में ज़्यादा स्ट्रेंथ नज़र नहीं आती। अभी फिलहाल यहाँ से शॉर्ट टर्म में थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिल सकती है।
जी, अभी और तेजी आ सकती है, यहाँ पर 20 से 25 रुपए की तेजी यहाँ पर दिखाई दे सकती है नवलख जी, इसलिए थोड़ा सा आप होल्ड कर लीजिए। अगर आपके पास बम्पर में रखा हुआ है तो आप बिल्कुल अपनी पोजीशन को बनाए रख सकते हो, आप अपने माल को होल्ड कर सकते हो। यहां पर आपको प्रति किलो की अगर बात की जाए तो यहां पर तकरीबन तकरीबन 2 से 3 रुपए का जो इजाफा है प्रति किलो का मिलेगा। और इस समय सचिन है सिरसा हरियाणा से हमारे साथ फोन लाइन पर। सचिन जी, स्वागत है आपका INDIA NEWS में, बताएं।
Good morning sir.
जी very good morning.
Sir जी ग्वार सीड के बारे में और आरएम सीड के बारे में पूछना सर।
ग्वार सीड और दूसरी कमोडिटी कौन सी बताई आपने?
आरएम सीड सरसों सर।
आरएम सीड के बारे में जानना चाहते हैं। रूपा, ग्वार क्या लगता है, कल मामूली हमने यहाँ पर मुनाफा वसूली आते हुए देखी है ग्वार के अंदर, अभी फिलहाल क्या स्ट्रेंथ बनते हुए यहाँ पर नजर आती है? क्या ऊपरी स्तरों पर अभी भी बिकवाली जारी रहेगी या फिर बाइंग अपॉर्चुनिटी?
देखिए, ग्वार में बाइंग अपॉर्चुनिटी तो अभी नहीं कह सकते, क्योंकि ग्वार में जिस तरह से इसका फंडामेंटल में हमने देखा कि इसका प्रोडक्शन रिकॉर्ड तोड़, अ, स्तर पर इस बार पहुंच चुका है, उसके चलते ये लगता है कि ग्वार में अभी भी ऊपरी लेवल से बिकवाली करके चलने में फ़ायदा हो सकता है। वहीं अगर ग्वार सीड की बात करें तो मुझे लगता है कि 2140 रुपये के आसपास अभी भी इसमें बिकवाली में रहें और लॉन्ग टर्म में इसमें काफ़ी नीचे का जो लेवल है वो देखने को मिल सकता है। वहीं अगर हम आज के इंटरडे की बात करें तो मुझे लगता है कि ग्वार में तेईस सौ, अ, अ, सॉरी, दो हज़ार नब्बे रुपये तक के लेवल जो है हमें देखने को मिल सकते हैं।
दो हजार नब्बे रुपए तक के लेवल्स दिखाई दे सकते हैं। ऊपरी स्तरों पर बिकवाली ही करके चले। यहाँ पर अभी भी प्रेशर बना हुआ है। तकरीबन तकरीबन जो प्रोडक्शन है वो फंडामेंटल कहीं पर भी ग्वार के प्राइसेस को सपोर्ट देता हुआ नजर नहीं आ रहा। कैलाश है राजस्थान से हमारे साथ फोन लाइन पर। कैलाश जी, स्वागत है आपका INDIA NEWS में, बताएं।
धन्यवाद। हेलो।
जी कैलाश जी।
हाँ जी।
जी बताएं।
जी मैं कैलाश टाडा राजस्थान से बोल रहा हूँ। मुझे पूछना था कि मूंग कब तक रोकना चाहिए? हमारे इस साल बम्पर मूंग की पैदावार हुई है।
मूंग की आपकी पैदावार है। मूंग हालाँकि इस बार बहुत अच्छा देखने को मिला है। इस बार दालें जो हैं काफी अच्छा प्रोडक्शन दिखाई दिया है यहाँ पर दालों के अंदर, चाहे वो चने की बात की जाए या फिर मूंग की, अरहर की बात की जाए। इस बार अरहर साउथ में बहुत अच्छा हुआ है, जिसने सारी की सभी दालें जो हैं वो नीचे ला दी हैं। हालाँकि पिछले एक और दो दिन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर मूंग के अंदर मामूली सामने इजाफा आते हुए देखा है। आ, साउथ जो देश, आ, साउथ जो हमारी स्टेट्स हैं, दक्षिणी भारत के अंदर थोड़ी सी यहाँ पर स्ट्रेंथ आते हुए नजर आई है, लेकिन बहुत ज्यादा यहां पर बढ़त नहीं दिखाई दे रही है। और मूंग की अगर दाल की बात की जाए तो पंजाब के अंदर जब चा-, प्रिंस चार्ल्स ने यहां पर मूंग लगाने की बात की पंजाब के अंदर, तो उसके बाद से प्राइसेस हालाँकि थोड़े से बूस्ट हुए, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा एक प्रेशर यहां पर बनते हुए नजर आ रहा है। एक सेंटिमेंटल जो, आ, आ, मूव है वो थोड़ा सा एक बार तो आपको 30 40 50 रुपए की यहां पर तेजी दे जाएगा, लेकिन उसके बाद यहां पर थोड़ी सी करेक्शन दिखाई दे सकती है। हालाँकि फेस्टिव सीजन है, इस वजह से भी यहां पर मांग निकली हुई है, लेकिन दिसंबर के बाद की बात की जाए तो वहां पर थोड़ा सा प्रेशर बन सकता है। राजवंत हैं हमारे साथ फोन लाइन पर। राजवंत जी, स्वागत है आपका INDIA NEWS में, बताएं।
रखिए कि बेच दिए जी?
जी राजवंत जी,
बीटी कॉटन रखिए कि बेच दिए?
बीटी कॉटन रखें या बेच दें? रूपा, बीटी कॉटन के ऊपर आज बहुत से सवाल हैं। महाराष्ट्र से, हरियाणा से, पंजाब से कॉटन को लेकर के काफी सवाल हैं, क्योंकि इस समय पर ओवरऑल हाई लेवल्स के ऊपर हम यहां पर कॉटन के प्राइसेस देख रहे हैं। रखें या बेच दें?
देखिए, सभी निवेशकों को मेरी यही सलाह रहेगी और जो भी किसान हैं उनके पास अगर कॉटन रखा हुआ है तो मेरी यही सलाह रहेगी कि उसको अभी रखा रहने दें, क्योंकि इसका फंडामेंटली बाहर कोई इंटरनेशनल मार्केट में इसका प्रोडक्शन जो है वो काफ़ी कम है और एक्सपोर्ट डिमांड काफ़ी अच्छी निकल कर आ रही है। तो उसके चलते यही लगता है कि आने वाले जो कॉटन का समय भविष्य रहेगा वो काफ़ी अच्छा रहेगा और कॉटन के दामों में काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिल सकता है। तो मेरी सबसे यही सलाह रहेगी कि अभी इनको होल्ड करके रखें।
अभी होल्ड करें यहां पर, अभी होल्ड करने से आपको फायदा देखने को मिलेगा। धनंजय हैं नालंदा बिहार से हमारे साथ फोन लाइन पर। धनंजय जी, स्वागत है आपका INDIA NEWS में, बताएं।
मेरे पास सरसों है, सरसों मैं मतलब अभी रख, रख सकता हूँ या बेच सकता हूँ?
सरसों रखा है आपके पास, रूपा क्या लगता है सरसों रखें या बेच दें? क्योंकि हमने पिछले दिनों काफी अच्छी, अ, स्ट्रेंथ आते हुए यहाँ पर देखिए, हाजिर बाजार में भी थोड़ी सी वापस बुलिशनेस यहाँ पर दिखाई दी है, क्या करना चाहिए?
देखिए, सरसों में मुझे लगता है कि यहाँ से 9 से 10 रुपए की मूवमेंट जो है एक बार और ऊपर में देखने को मिल सकती है।
जी।
तो अगर इनके पास बहुत ज़्यादा माल रखा हुआ है तो ये जैसे ही ऊपर में यहाँ से 10 रुपए के ऊपर की मूवमेंट आती है तो उस लेवल पर थोड़ा-थोड़ा करके अपना माल जो है एग्जिट करने की कोशिश करें, क्योंकि सरसों का लॉन्ग टर्म अगर हम आउटलुक लेकर चलें तो लगता है कि ऊपरी लेवल से इसमें मुनाफा वसूली देखने को मिल सकती है और आने वाले समय में इसमें गिरावट जारी रह सकती है। तो अभी फिलहाल जो है शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा तेज़ है और उस, उसी तेज़ी के दौरान जो है इनको अपना माल जो है निकाल देना चाहिए।
धनंजय जी, जैसे ही थोड़े से प्राइजेस यहाँ पर बढ़त लेते हैं, यानी कि 50 से 100 रुपए की स्ट्रेंथ यहाँ पर आती है, तो उसमें आप बिकवाली कर दें, अपना माल निकाल दें। बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही है क्योंकि इस बार खाद्य तेलों का इंपोर्ट बहुत ज्यादा हुआ था। और साथ ही दूसरी जो इसमें खास वजह है प्रोडक्शन। प्रोडक्शन इस बार बम्पर हुआ है, अच्छा प्रोडक्शन है। राजस्थान की बात करें, हरियाणा की बात करें, बिहार की बात करें और इस बार यूपी की बात की जाए तो सरसों यहां पर अच्छी खासी दिखाई दे रही है।